महाराष्ट्र की जो महावसूली सरकार है और उसके ex home minister Anil Deshmukh को आज सीबीआई ने तलब किया है। सीबीआई उनसे पूछताछ कर रही है उस वसूली कांड को लेकर, क्योंकि अनिल देशमुख को ही इस पूरे के पूरे प्रकरण का मास्टरमाइंड बताया जा रहा था। आपको पता होगा कि परमबीर सिंह ने उद्धव ठाकरे को चिट्ठी लिखी थी और इस चिट्ठी में यह कहा था कि परमबीर सिंह इंस्ट्रक्ट करते थे, ऑर्डर देते थे सचिन वाजे को, और सचिन वाजे जो मुंबई के तमाम होटल्स हैं, जो तमाम रेस्टोरेंट हैं, तमाम बार्स हैं, पब्स हैं, वहां से पैसा जबरन उगाही करके अनिल देशमुख को लेकर देते थे और इसका टारगेट था 100 करोड़ रुपए प्रति महीना। अब ऐसे में सवाल यह उठ रहा है कि जो अनिल देशमुख हैं वो महाराष्ट्र में होम मिनिस्टर के पद पर तैनात थे, तो 100 करोड़ रुपए महीने जो पैसा आता था क्या उसे अकेले अनिल देशमुख डकार रहे थे? क्योंकि जो इतना बड़ा अमाउंट है जो, और ये और भी ज्यादा हो सकता है क्योंकि अभी सिर्फ एक, एक ही केस निकलकर सामने आया है कि सचिन वाजे को टारगेट दिया गया था 100 करोड़ रुपए प्रति महीने की दर से। सचिन वाजे जैसे और भी कितने लोग होंगे जो कि सरकार के लिए काम कर रहे होंगे, सरकार के लिए जबरन वसूली कर रहे होंगे, या फिर अनिल देशमुख के ही अंडर वो लोग काम कर रहे होंगे। तो ऐसे में सवाल ये उठ रहा है कि जो इतना बड़ा अमाउंट जो वसूली करके लाया जाता था, क्या अकेले अनिल देशमुख इस पूरे के पूरे अमाउंट को डकार सकते हैं? क्या वो पूरा अमाउंट अपने पास रख सकते हैं? ये इम्पॉसिबल है, क्योंकि एक सरकार में होम मिनिस्टर के पद पर तैनात कोई भी इतना बड़ा कांड करता है, इतनी बड़ी वसूली का जो रैकेट है अगर उसे चलाता है, तो इसकी खबर सरकार को ना हो, इसका जो पैसा है वो नीचे से ऊपर ना जाता हो, ये नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। जरूर सरकार को भी पैसा जाता होगा, जरूर और भी तमाम बड़े-बड़े मंत्रियों को, तमाम बड़े-बड़े नेताओं को पैसा जाता होगा, जो मन, जो स, जो पॉलिटिकल पार्टी के चीफ हैं उनके पास में भी पैसा जाता होगा। तो फिलहाल जो सीबीआई की टीम है वो सिर्फ और सिर्फ अनिल देशमुख को ही मास्टरमाइंड के तौर पर देख रही थी, क्योंकि अभी तक उन्हें ही एज ए मास्टरमाइंड रिप्रेजेंट किया जा रहा था। अब सीबीआई अनिल देशमुख से पूछताछ के जरिए वो तमाम जो राज अभी तक बने हुए हैं वो राज दफन ना हो जाएं, उन्हें उगलवाने के लिए अब अलग-अलग पैतरे अपनाएगी, अलग-अलग हथकंडे अपनाएगी और अनिल देशमुख से ये जानने की कोशिश करेगी कि तुम्हारा मास्टरमाइंड कौन है। क्योंकि ये बात तो तय है कि सचिन वाजे के मास्टरमाइंड अनिल देशमुख थे। अब अनिल देशमुख का मास्टरमाइंड कौन है, ये इन्वेस्टिगेटिव एजेंसियों को जानने के लिए बहुत बड़ी चुनौती होगी। और मैं ये दावे के साथ कह सकता हूं, और आप लोग भी इसे लेकर क्या सोचते हैं मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं, कि जरूर अगर अनिल देशमुख के पास में 100 करोड़ रुपए महीने की जो उगाही आ रही थी, जरूर अनिल देशमुख की तरफ से भी जो तमाम बड़े-बड़े पॉलिटिशियन हैं उन्हें दिया जा रहा होगा।
देर इस बात की है, वेट हम लोग इस बात का कर रहे हैं कि कब अनिल देशमुख मुंह खोलेंगे, क्योंकि अनिल देशमुख एक तरीके से पॉलिटिकल पावर चली गई है, उनकी जो होम मिनिस्ट्री थी वो उनसे छीन ली गई है। अभी सिर्फ एक वो नेता रह गए हैं, वो एनसीपी में हैं फिलहाल, उन्हें एनसीपी से बर्खास्त नहीं किया गया है, तो सिर्फ एक वो अभी नॉर्मल नेता रह गए हैं। तो अगर अनिल देशमुख को ऐसा लगता है कि उनकी पॉलिटिकल पावर छीनी गई है, उन्हें सिर्फ बलि का बकरा बनाया जा रहा है, जैसे सचिन वाजे बोल रहा था कि हमारे आका कोई और हैं, मास्टरमाइंड कोई और है, हमें जो है बलि का बकरा बनाया जा रहा है। उसके बाद में जैसे जैसे एनआईए की तरफ से चूड़ियां टाइट की गई तो सचिन वाजे ने फिर फाइनली अनिल देशमुख का नाम लिया और साथ के साथ अनिल परब का भी नाम उछाला गया। तो क्या अब जब सब रास्ते बंद हो गए हैं, उनके पॉलिटिकल करियर पर बात आ गई, उनका पॉलिटिकल करियर खत्म होने की कगार पर है, तो क्या अनिल देशमुख अब और भी तमाम बड़े-बड़े नेताओं के नाम लेंगे पूछताछ के दौरान? और जब नाम निकलकर सामने आएगी तो ऐसे में एक जो बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल पिछले एक महीने से उठाया जा रहा है कि जो भ्रष्टाचार की आंधी का असर, ये जो तीन पॉलिटिकल पार्टियों की सरकार है जिन्होंने तंबू को साध कर रखा हुआ है, भ्रष्टाचार की आंधी में उखड़ ना जाए, तो क्या वो तंबू भी बरकरार रह पाएगा? क्योंकि अब होम मिनिस्टर के बाद में जिस मिनिस्टर का नाम निकलकर सामने आएगा, जिस नेता का नाम निकलकर सामने आएगा, यकीन मानिए वो बहुत ही बड़ा नेता होगा। और मुझे पूरी उम्मीद है कि इस पूरे के पूरे मामले में बहुत ही जल्द बहुत बड़ा खुलासा होने वाला है और बहुत बड़े-बड़े नेताओं के नाम एक्सपोज होने वाले हैं। इसे लेकर आप लोगों की क्या राय है, आपका क्या ओपिनियन है, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख बताएं। बहरहाल इस वीडियो में इतना ही, जल्द मिलूंगा किसी दूसरे वीडियो के साथ में, दूसरे अपडेट के साथ में। तब तक के लिए धन्यवाद।